सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे हैं Cengage Calculus की, जिसकी एक्सरसाइज 7.2 हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखते हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए इसका पहला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है इंटीग्रेट करिए dx upon under root x plus under root x minus two. पहली बात तो जो डिनोमिनेटर में ये लेथन है इसको हम जानते नहीं, क्योंकि डिनोमिनेटर के इंटीग्रल का एक ही फॉर्मूला हमको मालूम है कि वन बाई एक्स का लॉग एक्स होता है बस, और कहीं डिनोमिनेटर में कुछ भी होगा तो हमें नहीं मालूम। तब क्या करें, हम डिनोमिनेटर को हटाने की कोशिश करते हैं। तो आपको मालूम है साफ साफ ये इरेशनल टाइप की कोई फंक्शन है, इसको रेशनलाइज कर दिया जाए। हम फिलहाल इसके कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। डिनोमिनेटर में क्या लिखा हुआ है, root x plus root x minus two का कंजुगेट क्या होगा, root x minus root x minus two. तो ऊपर मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, root x minus root x minus two. हमको ये नहीं मालूम हम इंटीग्रेट कर ले जाएंगे, हमको डिनोमिनेटर दिक्कत कर रहा था, उस दिक्कत को हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो फिलहाल तो न्यूमरेटर को छेड़ेंगे नहीं, इसको लिख दें हम x की power half minus x minus two की पावर हाफ, और नीचे देखिए इसमें a plus B और a minus b, a plus b और a minus b का multiply a square minus b square होता है, यानी ये रूट एक्स का स्क्वायर एक्स और माइनस इसका square x minus two d x. तो अब ज़रा अगले स्टेप में देखिए, आपका स्टेप हो गया। अगले स्टेप में हम ब्रैकेट खोलेंगे तो ये माइनस एक्स प्लस टू हो जाएगा, ये एक्स एक्स कट जाएगा। अगले स्टेप में चलते हैं, अगले स्टेप में वन बाई टू बाहर हो जाएगा। आपके हिसाब से दो स्टेप बढ़ाने पड़ेंगे आपको। हमारे पास एक ऑप्शन था कि हमने ऐसे ही कर दिया। अब इसको अलग अलग इंटीग्रेट करो, one by two integral x की पावर हाफ डी एक्स अलग हो जाएगा, ब्रैकेट बंद कर दो ऐसे, और minus integral x minus two की power one by two d x अलग हो जाएगा, ठीक। अब बार बार वन बाई टू अंदर ले जाना पड़ता, वन बाई टू। अब देखो ध्यान से, x की पावर हाफ डी एक्स को जब इंटीग्रेट करेंगे तो फट से फार्मूला मुझे याद आया, x की पावर n क्या होता है, x power n plus one upon n plus one, तो ये आएगा x की power one by two plus one upon one by two plus one minus, इसका इंटीग्रेट क्या होगा। इसके पहले टॉपिक आप पढ़ करके तब यहाँ पहुँचे होंगे। हमने कहा था x की जगह अगर ए एक्स प्लस बी का टर्म हो, लीनियर एक्सप्रेशन इन x हो, तो हम उसको x ही मानते हैं। X का जो कोफिशिएंट होता है वो a माना जाता है और वन बाई ए बाहर लिख दिया जाता है। क्योंकि x का कोफिशिएंट वन है तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो ये आपका आ जाएगा x minus two की पावर One by two plus one upon one by two plus one, और रास्ट बाद में कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन यूज़ करेंगे, ठीक है। तो इसकी वैल्यू ज़रा कैलकुलेट कर दो, वन बाई टू तो आएगा x की power three by two upon three by two minus x minus two की power three by two upon three by two plus c. अब ज़रा हम इसको थोड़ा और कैलकुलेट कर ले, वन बाई टू का अंदर ले जा रहे हैं, देखो वन बाई टू अंदर गया और ये बन गया two by three into x की power three by two minus ये वन बाई टू बाहर गया अंदर गया, ये हो गया two by three x minus two की power three by two plus constant. यहाँ से टू टू कट गया तो वन बाई थ्री बाहर कर दो, बेकार हम अंदर ले गए थे, इसको बाहर ही निकालना चाहिए, चलो कोई बात नहीं, थोड़ा प्रैक्टिस हो गई, एक्सरसाइज हो गई। X की power three by two minus x minus two की power three by two plus c. C लिखने के बाद में लास्ट में लिखेंगे where c is the constant of integration. Reason क्या होता है ये बताया जा चुका है, इसलिए उसके बारे में हम बार बार नहीं लिखेंगे सी क्यों लिखा गया, ठीक है। तो this is first question. Next in the next video. नमस्कार।